आज हम बनाने जा रहे हैं साबूदाने के बड़े और ये बहुत टेस्टी होते हैं, इसे आप कभी भी बना के खा सकते हैं। इसके लिए हमने लिया है मूंगफली के दाने और इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे ताकि जो इसका छिलका है वो निकल जाए। इसमें ऑयल या किसी प्रकार का घी का इस्तेमाल नहीं करना है। और ये हमने इसका छिलका निकाल लिया है दोनों हाथों से रगड़ कर और इसे अदरक कूटने वाले में डालकर इसको थोड़ा सा हम दरदरा कूट लेंगे। और साबूदाने को हमने पाँच से छः घंटे के लिए भिगा कर रख दिया था। और ये हमारे अच्छे से भीग गए हैं और ये हमारा मूंगफली का दाना है जो हमने कूट लिया है। थोड़ा सा नारियल है, हरी मिर्च है, हरा धनिया है। नारियल आप फ्रेश भी ले सकते हैं। और इन सभी चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें सेंधा नमक डाल लें या फलारी नमक जो होता है वो आप डाल सकते हैं इसमें, और नहीं तो सादा नमक डाल लें। और ये है उबले आलू दो, इसको भी हमने छील लिया है और इसको भी इसमें साबूदाने में मिक्स कर देंगे। और इन सभी को हाथ से अच्छे से मिक्स करना है। आप देख सकते हैं जैसे हम ये यहाँ पे मैं कर रही हूँ, इस तरह से आपको अच्छे से मिलाना है। और अब दोनों हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसके हम छोटे-छोटे पेड़े बनाकर रख लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं। इस तरह से हम ऑयल से ये हो जाता है कि ये चिकने हो जाते हैं और इस तरह से हम बना के रख लेंगे। और अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो इसे आप घी में ही फ्राई करें। और मैंने सिंपल खाने के लिए बनाए थे, नाश्ते के लिए, तो यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है, इसमें इसको फ्राई करना है। और ये हमारे साबूदाने के बड़े बनकर तैयार हैं। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.